स्टूडेंट यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन है। वन में इन्होंने बोला है negatively negative charge object X is repelled by another charge object Y यानी कि एक ऑब्जेक्ट है आपकी, कौन सी? नेगेटिवली चार्ज है। चलिए, एक ऑब्जेक्ट है आपकी एक्स जो कि कैसी है? नेगेटिवली चार्ज है। अब उसको क्या मिलता है? repulsion मिलता है एक दूसरी ऑब्जेक्ट से, जो कौन सी है? वाई है। तो इसका मतलब सबसे पहले मैं क्या समझ सकता हूं कि जो आपकी ऑब्जेक्ट वाई है वो क्या होगी? अगर वाई एक्स को क्या करता है? रिपेल करता है, तो वाई भी आपका क्या होगा? नेगेटिवली चार्ज होगा। तो ये बात हमें सबसे पहले क्लियर होगी कि जो आपकी ऑब्जेक्ट वाई है वो क्या है? नेगेटिवली चार्ज है। तो वो क्या कर रही है? एक्स को रिपेल कर रही है, यानी कि इस तरफ एक्स पे फोर्स लगा रही है। अब उन्होंने बोला however an object Z is attracted to object Y. अब कोई हमने ऑब्जेक्ट ली जेड, वो वाई से अट्रैक्ट हो रही है, है ना, उसको वाई क्या कर रहा है? अट्रैक्ट कर रहा है। तो जेड की पॉसिबिलिटीज क्या हो सकती हैं? Positive charge, negative charge, neutral और पॉजिटिवली चार्ज, न्यूट्रल और नेगेटिवली चार्ज। तो कौन सी पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं देखते हैं। जेड की पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है? तो पहले तो मैं वाई को रखता हूं यहां पे, ये आपकी ऑब्जेक्ट वाई, और ये हम ऑलरेडी जान चुके हैं कि ये क्या होती है? नेगेटिवली चार्ज होते हैं। और अगर जेड इसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है तो सबसे कॉमन सेंस यूज करके जो सबसे सिंपल ऑप्शन बनता है वो ये होता है कि जेड आपका क्या होगा? पॉजिटिवली चार्ज होगा, है ना। जेड आपका क्या होगा? पॉजिटिवली चार्ज होगा, इसीलिए वाई इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा होगा। तो एक तो ऑप्शन ये आता है जेड का। दूसरा क्या हो सकता है? जेड नेगेटिव नहीं हो सकता, क्योंकि अगर जेड नेगेटिव हो जाए तो वाई जेड को रिपेल करेगा। बट यहां पे क्या मेंशन हो, यहां पे क्या मेंशन है कि जेड आपका वाई की तरफ अट्रैक्ट होता है। तो एक और पॉसिबिलिटी बनती है इंडक्शन की, इंडक्शन ऑफ चार्ज की एक पॉसिबिलिटी बनती है कि अगर जेड मान लो न्यूट्रल है, जेड क्या आपका न्यूट्रल, न्यूट्रल मतलब ना तो पॉजिटिवली चार्ज ना ही नेगेटिवली चार्ज। अब यहां पे मैं वाई को रखता हूं इसके क्लोज, तो वाई के ऊपर आपका क्या है? नेगेटिव चार्ज है, तो जेड पे क्या होगा? इंडक्शन हो जाएगा, positively charge Z, positive charge जो है जेड के वो इधर आ जाएंगे और नेगेटिव चार्ज यहां आ जाएंगे, ठीक। अब वाई का जो नेगेटिव चार्ज है वो जेड के इस पार्ट को इस चार्जेस के कारण अट्रैक्ट करेगा, और इन नेगेटिव के कारण वाई पे जो नेगेटिव चार्ज है उसके कारण जेड पे जो नेगेटिव चार्जेस हैं उनको repulsion मिलेगा। मैं मानता हूं कि उनको भी repulsion मिलेगा, बट ये जो फोर्स है मैं मानता हूं ये F1 है, और जो repulsion हो रहा है नेगेटिव और नेगेटिव के बीच में F2, F1 जो होगा वो आपका F2 से ज्यादा होने वाला है। आप बोलोगे सर क्यों? क्योंकि पॉजिटिव चार्ज इस नेगेटिव के क्लोज है, और एज पर कूलम्ब्स लॉ जैसे हम जानते हैं कि चार्जेस जितने क्लोज होंगे फोर्स उतना ज्यादा लगेगा। तो कौन सी कौन सी पॉसिबिलिटीज आ गई हमारी कि जो या तो जेड आपका पॉजिटिव चार्ज है, जेड आपका जेड के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, या फिर जेड आपका क्या है, न्यूट्रल है। ये दो पॉसिबिलिटी आपकी बनती है। तो कौन सा ऑप्शन हो सकता है? ऑप्शन नंबर सी, न्यूट्रल और पॉजिटिवली चार्ज्ड। ये होगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर। तो मार्क कर देता हूं option number C. Thank you.